IndusInd Bank minor account opening online. दोस्तों, आपकी भी ये अठारह से कम है, यानी कि आप एक माइनर हैं और आप एक बेहतरीन सेविंग अकाउंट के तलाश में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हमने आपको indusind bank में माइनर अकाउंट ओपन करने का फुल प्रोसेस बताया है कि कैसे आप अपना एक माइनर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, अकाउंट के अंदर आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिल जाती है, अकाउंट ओपन कराने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, अकाउंट के अंदर आपसे कितने फीस ली जाती है, कितने सर्विस चार्जेस लिए जाते हैं और आपसे कितने हिडन चार्जेस लिए जाते हैं, अकाउंट के अंदर आपको चेकबुक की फैसिलिटी कैसे मिलती है, एटीएम कार्ड की फैसिलिटी कैसे मिलती है और आपको पासबुक कैसे मिलेगी, अकाउंट के अंदर यूपीआई जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि बैंकिंग से जुड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। IndusInd bank में आपको एक माइनर अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले IndusInd bank के ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा। ऑफिशियल पोर्टल पे आने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है, जिसमें कि आपको सबसे पहले थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। आपको यहाँ पे कुछ अकाउंट का ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि saving account, fixed deposit, credit card. तो हमें यहाँ पे एक अकाउंट ओपन करना है। तो सेविंग अकाउंट के नीचे में एक एक्सप्लोर मोर का ऑप्शन मिल जाता है, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे यहाँ पे एक्सप्लोर मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने एक न्यू पेज खुल के मिल जाता है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, पहला रिकमेंडेड, दूसरा डिजिटल और तीसरा ऑल। तो आपको यहाँ पे ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, मतलब कि यहाँ पे आपको IndusInd bank से सेविंग अकाउंट के सारे अकाउंट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने सारे सेविंग अकाउंट्स मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद लोड मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है और लोड मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने एक अकाउंट मिल जाता है, Indus young saver saving account. तो दोस्तों ये जो है IndusInd bank का माइनर अकाउंट का सबसे बेस्ट अकाउंट है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले नीचे में एक नो मोर का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नो मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने माइनर अकाउंट का पेज खुल के मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Indus young saver saving account for minor. तो सबसे पहले हम यहाँ पे overviews, features, fees and charges, eligibility criteria, contact, ये सब के बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ओवरव्यूज की बात करें तो दोस्तों आपको जो है, जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो अकाउंट है स्पेशली फॉर किड्स है, यानी बच्चों के लिए अकाउंट्स है, यानी कि माइनर्स के लिए अकाउंट्स है। इस अकाउंट में आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे कस्टमाइज डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है और आपको यहाँ पे फिर से कस्टमाइज चेकबुक का भी ऑप्शन मिल जाता है।
आपको इस अकाउंट के अंदर डेबिट कार्ड भी मिल जाते हैं और चेकबुक भी मिल जाता है। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे फीचर्स वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं। आपको यहाँ पे एक डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है आपको सेविंग अकाउंट के अंदर, जो कि माइनर्स और चिल्ड्रन दोनों के लिए होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे चेकबुक का ऑप्शन मिल जाता है। आप जो है ऑफलाइन भी चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसे आप ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप चेकबुक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑनलाइन भी चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अकाउंट ओपन कराने में आपको वीजा का गोल्डन डेबिट कार्ड मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। इस अकाउंट के अंदर आपको एक साल में एक हज़ार का एनुअल वर्थ रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है, जिससे आप शॉपिंग कर सकते हैं। अगेन आपको यहाँ पे इस एटीएम कार्ड के द्वारा पचास हज़ार तक की लिमिट मिल जाती है, मतलब कि आप एक मंथ के अंदर पचास हज़ार तक की विड्रॉल कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे account department insurance annual fee का ऑप्शन मिल जाता है। अगेन हम यहाँ पे फीस एंड चार्जेस की बात करें तो दोस्तों आपका जो है यहाँ पे फीस एंड चार्जेस देखने के लिए क्लिक here का ऑप्शन मिल जाता है। आपको यहाँ पे क्लिक करके अपना फीस एंड चार्जेस देखना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपके यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जा रहे हैं, जिसपे कि आपको यहाँ पे सेविंग अकाउंट का ऑप्शन मिल जा रहा है। ऐसे ही करके आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जा रहे हैं। आपको जो है यहाँ पे अपना जो भी फीस एंड चार्जेस देखना होगा उस पर क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं schedule of benefit Indus select का। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करके सबसे पहले पीडीएफ डाउनलोड करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड होकर मिल जाता है, जिसमें कि आपको बैंक से मिलने वाली हर एक प्रकार की चार्जेज आपको यहाँ पे मिल जाती है, जो कि आपको एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे eligibility criteria for minor account opening की बात करें, सबसे पहले ये जो आपकी अकाउंट है आपके गार्जियन के अंडर में अकाउंट ओपन होता है। यहाँ पे आपको अपने से अकाउंट ऑपरेट करने के लिए कम से कम आपकी एज 10 साल होनी चाहिए। 10 साल से ज्यादा और 18 साल से कम होंगे तो आप अपना अकाउंट ऑपरेट कर सकते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे तीन एटीएम कार्ड मिल जाते हैं, जिसमें कि सबसे पहला गोल्डन डेबिट कार्ड, सेकंड में आपको प्लेटिनियम प्लस डेबिट कार्ड और थर्ड में फिर आपको केवल नॉर्मली का प्लेटिनियम डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है, वीजा का सिग्नेचर कार्ड। इसमें से आपको जो भी अपने अकाउंट के अंदर डेबिट कार्ड चाहिए होगा उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम यहाँ पे गोल्डन वीजा कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके नीचे में हम यहाँ पे एक अप्लाई नाउ का बटन मिल जाता है। जैसे हम अप्लाई नाउ वाले बटन पे क्लिक करेंगे फिर हमारे सामने एक नेक्स्ट पेज खुल के मिल जाता है। इसमें आपको सबसे पहले अपना नाम मेंशन कर देना होगा, फिर से आपको लास्ट नेम मेंशन कर देना होगा, वहाँ पे आपका अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर मेंशन कर देना होगा, उसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी मेंशन कर देना होगा, फिर से आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना होगा। सिटी सेलेक्ट करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आपका पहले से IndusInd bank में अकाउंट होगा, अगर होगा तो यस करेंगे, नहीं होगा तो नो पे आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका जो है एक एप्लीकेशन IndusInd bank के अंदर एक रेज हो जाता है। उसके बाद बैंक के द्वारा आपके पास कॉल करके आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन ली जाती है और आपको वीडियो केवाईसी के माध्यम से आपका अकाउंट ओपन कर दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपके माइनर अकाउंट अपने ब्रांच विजिट करके भी ओपन करा सकते हैं। ब्रांच विजिट करने के लिए आपको जो है अपने पेरेंट्स को लेके जाना होता है। आप अपने पेरेंट्स को लेके जाके अपने ब्रांच में अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। आपको जो है अपने पेरेंट्स के भी आधार कार्ड डॉक्यूमेंट साथ में लेते चले जाइएगा, उसके बाद अपना अकाउंट ओपन करा लेंगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले ताकि बैंकिंग से जुड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके।